नमस्कार दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए, आज की वीडियो हमारा GEOGRAPHY का है। इसमें हम बात करेंगे पृथ्वी की सतह पर तापमान निर्धारित करने वाले कारक। लास्ट वीडियो जो हमने कवर किया था वो था Transfer of Heat, यानी कि ऊर्जा का स्थानांतरण किन किन विधियों द्वारा होता है। अब आज के टॉपिक में हम बात करेंगे कि पृथ्वी की सतह पर जो टेम्परेचर होता है उस तापमान को कौन-कौन से कारक हैं जिम्मेदार जो निर्धारित करते हैं कहाँ पे कितना तापमान होगा। ये हमारा ग्लोब है, पृथ्वी है, ठीक है। देखिए, ये है नॉर्थ पोल, ये है उत्तरी ध्रुव, ये है साउथ पोल, ये दक्षिणी ध्रुव है। अब देखिए, नॉर्थ पोल बिल्कुल यहाँ पे नहीं है, पृथ्वी के ऊपर बिल्कुल शीर्ष पे, यहाँ पे है, ये एरिया है नॉर्थ पोल का। और साउथ पोल का ये एरिया है बिल्कुल नीचे, यहाँ पे नहीं है। तो पृथ्वी क्या है कि बीच से डिवाइड अगर इसको हम करें, कोई रेखा एक डालें जो पृथ्वी को बीच से डिवाइड करे क्षैतिज रूप में, तो ऐसे हम देखेंगे तो हमको लगेगा इस तरह से कोई रेखा डिवाइड होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि पृथ्वी साढ़े तेईस डिग्री अपने अक्ष पे साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, साढ़े तेईस डिग्री अपनी अक्ष पे पृथ्वी झुकी हुई है। इसलिए बीच से जो पृथ्वी का बीच से जो ये इक्वेटर इसे बोलते हैं, ये हमारी इस तरह से पृथ्वी को दो पार्ट में डिवाइड करती है। ये इक्वेटर है, ये पृथ्वी थोड़ी सी झुकी हुई है। चलिए आगे स्टार्ट करते हैं। ये हमारा चैनल है civil services with Alok। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को अवश्य प्रेस कर दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। देखिए, ये हम, अ, वीडियो में कवर कर चुके हैं, एक अपने लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड का वीडियो बना हुआ है। अगर आपने अभी तक उसको नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पड़ा हुआ है, वहाँ पर जाके आप वीडियो देख सकते हैं। देखिए, ये ग्लोब है पृथ्वी, यहाँ पे आपको सीधा दिख रहा होगा, लेकिन ऐसे ये टेढ़ी है, साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है यहाँ से, ठीक है। तो ये जो क्षैतिज रेखाएं ग्लोब पे बनाई जाती हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, अक्षांश, लॉन्गिट्यूड बोलते हैं इसे, ठीक है। और ये जो रेखाएं ऊर्ध्वाधर रूप में बनाई जाती हैं, इन्हें हम बोलते हैं लैटिट्यूड या देशांतर बोलते हैं इन्हें। तो देखिए, हमको पढ़ना क्या है, ये पृथ्वी की सतह पर तापमान निर्धारित करने वाले कारक। तो हम बात करते हैं कि पृथ्वी की सतह पर कौन से कारक है। तो सबसे पहले बात आती है आपतन कोण की। ये है पृथ्वी की सतह, ठीक है, ये पृथ्वी की सतह है ये। अब इस पे आपतन कोण क्या होता है, तो ये सूर्य है, सूर्य से जो आने वाली पृथ्वी की सतह पे किरण है, ये, ये जो एंगल बनाती है पृथ्वी की सतह से, ये वाला, इसे हम बोलते हैं कौन सा कोण, तो आपतन कोण।
एंगल ऑफ इंसिडेंस, पृथ्वी की सतह और सूर्य किरण के बीच जो कोण बनता है उसे हम आपतन कोण बोलते हैं। देखिए अब आपतन कोण, पहली बात तो सतह पे तापमान कौन निर्धारित करेगा, तो आपतन कोण, ये जो कोण होगा ये निर्धारित करेगा कि सतह पे कितना टेम्परेचर होगा। अब आपतन कोण किस प्रकार का होगा उसको कौन डिसाइड करेगा, तो आपतन कोण के एक अक्षांशीय स्थिति डिसाइड करेगी कि किस अक्षांश पे ये आपतन कोण है। अब यही अक्षांश दिखाने के लिए मैंने आपको पहले बताया था, ये देखिए ये, ये हमारे हैं अक्षांश, ये है देशांतर रेखाएं, ये वाली नीचे वाले ग्लोब की ये है देशांतर रेखाएं और ये है आपकी हमारी अक्षांश। तो देखिए ये इसको जीरो डिग्री जो अक्षांश है ये सबसे बड़ी अक्षांश रेखा होती है, इक्वेटर बोलते हैं। और जो साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साउथ, साढ़े तेईस डिग्री जो रेखा होती है अक्षांश रेखाएं, उन्हें साढ़े तेईस डिग्री जो नॉर्थ होती है उत्तरी ध्रुव होती है, उससे में हम बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। और जो दक्षिणी साइड में होती है साउथ पार्ट में इंडिया मतलब इस ग्लोब के, उसे हम बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। ये हो जाएगी कर्क रेखा, कर्क रेखा, और ये हो जाएगी हमारी मकर रेखा। और जो सूर्य का मूवमेंट होता है, चूंकि पृथ्वी क्या है अपने अक्ष पे झुकी हुई है और सूर्य, सूर्य के चारों ओर घूम रही है पृथ्वी, तो जब चारों ओर घूम रही है तो क्या होगा कि रोटेशन के कारण और जो अपने अक्ष पे भी पृथ्वी घूम रही है, ये पृथ्वी क्या है कि अपने अक्ष, ये पृथ्वी है, ये अपने अक्ष, अपने अक्ष पे भी घूम रही है गोल गोल, और सूर्य के चारों ओर भी घूम रही है। तो जो सूर्य का मूवमेंट होता है वो कर्क रेखा से और मकर रेखा के बीच होता है। जीरो डिग्री से अक्षांश से इक्वेटर से कहाँ जाएगा, कर्क रेखा पे सूर्य जाएगा, मतलब सूर्य तो वही है, पृथ्वी का झुकाव के कारण होता है। तो समझने के लिए ऐसे समझिए कि सूर्य जीरो डिग्री से कर्क रेखा की ओर जा रहा है और कर्क रेखा से फिर मकर रेखा की ओर आ रहा है। तो सूर्य का मूवमेंट किस किस अक्षांश के बीच होता है, तो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच ही सूर्य मूव किया करता है। तो सूर्य की लंबवत किरणें अगर पड़ेंगी तो वो कर्क और मकर रेखा के बीच वाले इस वाले पार्ट पे ही सूर्य की लंबवत किरणें पड़ेंगी। बाकी जो ये वाला पार्ट है और जो नीचे वाला ये वाला पार्ट है, यहाँ पर कभी भी सूर्य की किरणें 90 डिग्री का एंगल नहीं बनाएंगी, ठीक है, इसीलिए यहाँ पे तापमान कम होता है। अब देखिए ये वाला भी चित्र हम आपको डिटेल में समझा चुके हैं, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ा है, जाकर जरूर देख लें। सूर्य की किरणें 21 जून को, अभी आने वाला है योग दिवस है 21 जून को, सूर्य की किरणें ये है आप कर्क रेखा, ठीक है, तो 21 जून को लंबवत पड़ती है कहाँ पे, कर्क रेखा पे। तो 21 जून को जब सूर्य की किरणें लंबवत पड़ेंगी तो दिन सबसे बड़ा होगा, बड़ा दिन बोलते हैं 21 जून को।
21 जून के बाद सूर्य का दक्षिणायन होना शुरू होगा, तो क्या होगा कि वो जीरो डिग्री पे आएगा और फिर यहाँ पहुंचेगा तो विषुवत रेखा जीरो डिग्री पे पहुंच जाएगा सितंबर के माह तक। सितंबर के माह के बाद ये दक्षिणायन इसका होगा, मतलब ये साउथ पार्ट की ओर आएगा, मकर रेखा की ओर। तो ये दिसंबर के माह में क्या होगा, सूर्य कर्क रेखा पे, मकर रेखा पे पहुंच जाएगा। और फिर मैंने बोला कि कर्क और मकर रेखा के बीच ही मूव कर रहा है, तो फिर ऊपर की ओर जाएगा। तो मार्च के माह में क्या होगा, फिर जीरो डिग्री पे आएगा और जून के माह में फिर ये आ जाएगा कर्क रेखा पे। तो ये है सूर्य का मूवमेंट। कर्क, जब सूर्य की लंबवत किरणें कर्क रेखा पर चमकती हैं तो उसे हम समर सॉलिस्टिस या कर्क संक्रांति बोलते हैं, और जब मकर रेखा पे लंबवत चमकती हैं तो उसे हम विंटर सॉलिस्टिस या मकर संक्रांति। तो ये कर्क संक्रांति है, ये मकर संक्रांति है। ये उपसौर अपसौर हम डिटेल में पढ़ा चुके हैं क्या होता है, ये सब आप पीछे वीडियो में लिंक पे जाके देख लीजिएगा। ये पार्ट आपको समझ में आ रहा होगा, ये हमारा समर पार्ट है 21 जून वाला, ठीक है, ये विंटर पार्ट है। अब देखिए, सौर किरण, सौर विकिरण के तिरछेपन में वृद्धि के साथ वायुमंडल में उपस्थित गैसों के द्वारा सौर ऊर्जा के अवशोषण और परावर्तन में भी वृद्धि होती है। ये सूर्य की किरणें हैं, जब ये यहाँ से बिल्कुल लंबवत आएंगी तो इसका मतलब है कि ये कम डिस्टेंस ट्रेवल कर रही हैं। यहाँ से और यहाँ सतह के बीच की दूरी कम है। अब यहाँ से देखिए, ये जैसे जैसे तिरछे सूर्य की किरणें तिरछी होती जा रही तो क्या हो रहा है कि यहाँ पे वायुमंडल का पार्ट अधिक आ रहा है, ठीक है, वायुमंडल अधिक है, अधिक वायुमंडल में ट्रेवल करनी पड़ रही है। वायुमंडल अधिक अधिक होगा तो क्या होगा, गैसें अधिक मिलेंगी। जब गैसें अधिक मिलेंगी तब सूर्य की किरणें, गैसें अधिक है तो कुछ तो एब्जॉर्ब करेगी रेडिएशन को और कुछ परावर्तित कर देगी, तो जो बची होगी वो पृथ्वी की सतह पे आएगी। तो यहाँ पे वायुमंडल कम होने की वजह से क्या होगा कि सूर्य की अधिक से अधिक किरणें सतह पर पहुंच जाएंगी, तो यहाँ पे तापमान क्या होगा, अधिक होगा। तो 90 डिग्री है तो यहाँ पे तापमान अधिक है। जैसे जैसे सूर्य की किरणें पृथ्वी की सतह से कोण घटता जाएगा, ये कोण एंगल घट रहा है ना, तो वैसे वैसे क्या होगा कि तापमान कम होता जाएगा। तो तापमान का किससे संबंध है, तापमान का आपतन कोण से कैसा संबंध है, बिल्कुल सीधा संबंध है। मतलब आपतन कोण ये है, एंगल ऑफ इंसिडेंस, जितना अधिक होगा आपतन कोण उतना ही तापमान अधिक प्राप्त होगा। जैसे जैसे आपतन कोण कम होता जा रहा है वैसे वैसे तापमान कम प्राप्त हो रहा है। तो पृथ्वी की सतह पर तापमान निर्धारित करने वाले कारक में सबसे पहला है आपतन कोण। अब आपतन कोण कौन होता है, तो सूर्य और पृथ्वी की सतह के बीच जो बनता है। आपतन कोण को कौन डिसाइड करेगा, तो अक्षांश स्थित की सूर्य की किरण, सूर्य उस समय किस अक्षांश पे है। जैसे सूर्य होता है वो कर्क और मकर रेखा के मध्य मूव करता है, तो कर्क और मकर रेखा के मध्य में सूर्य किस अक्षांश पे है उस अक्षांश पे अधिक सूर्यताप प्राप्त होगा। दूसरा आपतन कोण को कौन डिसाइड करेगा, तो पृथ्वी का अपने अक्ष पर झुकाव और परिक्रमण। ये हमने बताया पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, और सूर्य के चारों ओर परिक्रमण भी कर रही है, रोटेशन भी कर रही है, अपने अक्ष पर भी घूम रही है, घूर्णन भी कर रही है। और दिन का समय अधिक, दिन का समय लंबा होगा तो क्या होगा, जैसे 21 जून दिन का समय अधिक होगा, लंबा दिन होता है तो अधिक सूर्यताप प्राप्त होगा, गर्मी अधिक होगी, तापमान अधिक होगा। तो ये पता चल गया कि आपतन कोण का टेम्परेचर से कैसा संबंध होता है। ये यहाँ पर वही चीज़ें लिखी हुई हैं। पृथ्वी का अपने अक्ष पर झुकाव और परिक्रमण के कारण ही सूर्य की लंबवत किरण का विषुवत रेखा और कर्क विषुवत रेखा से कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य विस्थापन होता है। मैंने कहा था सूर्य सिर्फ कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच मूव करता है, इतने में ही सूर्य मूव करता है। विषुव क्या पोजीशन है, विषुव क्या है, इक्विनॉक्स, जब सूर्य की किरणें कर्क उस पर इक्वेटर पर लंबवत पड़ती हैं, ठीक है, ये विषुव हो जाएगा। एक होता है ग्रीष्म अयनांत, एक शीत अयनांत। विषुव के समय विषुवत रेखा पर लंबवत पड़ती है सूर्य की किरणें, और ग्रीष्म अयनांत के समय कर्क रेखा पर लंबवत पड़ती हैं समर सॉलिस्टिस, और शीत अयनांत विंटर सॉलिस्टिस के समय क्या होता है, मकर रेखा पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं, ठीक है, इसलिए जहां लंबवत किरणें पड़ेंगी वहां पर अधिक तापमान होगा। ग्रीष्म अयनांत के समय तापीय विषुवत रेखा, तापीय विषुवत रेखा मतलब सूर्य की जहां जहां किरणें पड़ेंगी वो पूरी एक सभी स्थानों को मिलाने वाली जो रेखा होगी तापीय विषुवत रेखा कहलाएगी, ठीक है। तापीय विषुवत रेखा का विषुवत रेखा से कर्क रेखा की ओर और शीत अयनांत के समय तापीय विषुवत रेखा का विषुवत रेखा से मकर रेखा की ओर विस्थापन होता है। इस प्रकार पृथ्वी का अपने अक्ष पर झुकाव और परिक्रमण, अपने अक्ष पर झुकाव और परिक्रमण के कारण किसी भी अक्षांश पर वर्ष भर आपतन कोण एक समान नहीं रहता है। पृथ्वी अपने अक्ष पे क्या है, झुकी हुई है और सूर्य के चारों ओर घूम रही है। इस वजह से क्या हो रहा है, किसी एक ही अक्षांश पे, ऐसे जीरो डिग्री पे ही नहीं सूर्य का तापमान साल भर 90 डिग्री प्राप्त होगा। सूर्य कर्क और मकर रेखा के मध्य मूव कर रहा है और यही जो सूर्य, जो अक्ष का झुकाव और परिक्रमण है, इसी के कारण तापमान के साथ मौसम में परिवर्तन भी होता है। पृथ्वी के घूर्णन के कारण पृथ्वी अपने अक्ष पर रोटेट कर रही है ऐसे, ये पृथ्वी है, ये अपने अक्ष पर ऐसे रोटेट कर रही है एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। पृथ्वी के घूर्णन के कारण किसी भी स्थान पर दिन के समय में परिवर्तन के साथ आपतन कोण में दैनिक परिवर्तन होता है। अब देखिए, दोपहर के समय सौर किरण के लंबवत होने के कारण, दोपहर के समय सूर्य का किरण बिल्कुल सीधी रेखा में चमकता है, लंबवत होने के कारण प्रति इकाई क्षेत्रफल में प्राप्त होने वाली सौर ऊर्जा की मात्रा सबसे अधिक होती है। यही कारण है कि जिससे दोपहर के कुछ समय बाद तापमान अन्य समय की अपेक्षा अधिक रहता है। जब दोपहर के समय सूर्य की किरणें लंबवत पड़ेंगी तो मैंने कहा था पृथ्वी गर्म कैसे होती है वायुमंडल, तो पहले तो शॉर्ट वेव रेडिएशन के द्वारा सतह पे तापमान आता है और लॉन्ग वेव रेडिएशन के द्वारा सतह से वापस जाता है। तो जब पृथ्वी का सूर्यताप प्राप्त हो जाएगा दोपहर में तो एब्जॉर्ब कर लेगा, उसके बाद जब यही वापस लॉन्ग वेव रेडिएशन के रूप में वायुमंडल में मतलब किरणें जाएंगी वापस पृथ्वी की सतह से, जिसे हम पार्थिव विकिरण बोलते हैं, तो उससे वायुमंडल गर्म होता है, इसीलिए दोपहर के बाद ही तापमान अधिक होता है।
अब बात करते हैं समान अक्षांशीय प्रदेश की। मान लीजिए कि ये पृथ्वी है, ये ज़ीरो डिग्री है, ये साढ़े तेईस डिग्री है, ठीक है। अब साढ़े, मान लीजिए ये साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश है पूरा, यहाँ से लेके यहाँ तक। अब इस बीच में कहीं समुद्र होगा, कहीं झरने होंगे, कहीं पहाड़ होगा, कहीं पठार होगा, कहीं पर्वत होगा, ठीक है, उच्चावच है विभिन्न भिन्न भिन्न प्रकार का। तो देखिए जल की सतह से, जल की सतह की तुलना में स्थल की सतह जल्दी गर्म होती है। उसका कारण क्या है? विशिष्ट ऊष्मा उसका कारण है। देखो जल की सतह की विशिष्ट ऊष्मा, विशिष्ट ऊष्मा का संबंध क्या होता है? रेट ऑफ हीटिंग से। तो विशिष्ट ऊष्मा का ये उल्टा संबंध होता है। विशिष्ट ऊष्मा जिसकी भी अधिक होगी उसका क्या होगा कि रेट ऑफ हीटिंग, ऊष्मन की दर, गर्म होने की दर कम होगी, ठीक है। तो जल की सतह की विशिष्ट ऊष्मा स्थल से अधिक होती है, इसीलिए जल की सतह धीरे धीरे गर्म होता है स्थल की तुलना में। अब जैसे यहाँ पे मान लीजिए अगर जल है, ठीक है, और यहाँ पे स्थल है, तो जब सूर्य की किरणें आएंगी तो क्या होगा, जल धीरे धीरे गर्म होता है, तो जल देर में गर्म होगा और स्थल जल्दी गर्म हो जाता है। इसी प्रकार से जल अब धीरे धीरे गर्म हुआ तो धीरे धीरे ठंडा भी होता है, और स्थल जल्दी गर्म होता है, जल्दी ठंडा होता है। ये सब होता है विशिष्ट स्पेसिफिक हीट के कारण। पारदर्शिता का प्रभाव क्या होगा? पृथ्वी की सतह पर तापमान को प्रभावित करने वाले कारक हैं, पारदर्शिता भी उन्हीं में से एक है। पारदर्शिता अधिक है तो क्या होगा, पारदर्शी होगा तो अवशोषण कम हो जाएगा, जब अवशोषण कम होगा तो तापमान कम होगा, सीधा सी बात है। जल पारदर्शी होने के कारण ऊष्मा का अवशोषण कम करेगा, जब अवशोषण कम करेगा तो तापमान कम होगा, अतः जल कम गर्म होगा। यह है समान अक्षांशीय प्रदेश में जल की सतह की विशिष्ट ऊष्मा अधिक है, पारदर्शिता अधिक है, स्थलीय सतह की अपेक्षा अधिक है। यानी कि किसी समान अक्षांशीय प्रदेश में क्या होगा कि जल की सतह की विशिष्ट ऊष्मा और पारदर्शिता स्थल की तुलना में तो अधिक होता है, होने के कारण जहां ऊष्मन का दर रेट ऑफ हीटिंग कम होता है, वहीं ग्रीष्म गर्मी के समय क्या होगा, वाष्पीकरण की दर अधिक होगी। ग्रीष्म ऋतु के समय क्या होगा कि वाष्पीकरण की दर अधिक होगी तो जो जल होगा वो सूर्य की किरण पाएगा, गर्म होगा और ऊष्मा वाष्प के रूप में निकल जाएगी, तो जल धीरे धीरे गर्म होगा। जल की सतह से ऊष्मा का निष्कासन हो जाता है वाष्पीकरण के कारण, ठीक है, शीतलन की प्रक्रिया होती है। इसलिए ग्रीष्म ऋतु के समय जलीय सतह का तापमान स्थल से कम होता है, जबकि शीत ऋतु के समय वाष्पीकरण की दर नगण्य होने के कारण ठंडे में क्या होता है कि वाष्पीकरण कम होगा, गर्मी कम होगी, सूर्य की किरणें मतलब कम आएंगी, जिससे क्या होगा, सूर्य की किरणें तिरछी हो जाएंगी, क्योंकि सूर्य साउथ पार्ट में होता है ग्लोब के, तो हम लोग नॉर्थ पार्ट में हैं, उसी के संदर्भ में हम लोग पढ़ते हैं। तो क्या होगा कि इधर सूर्य की किरणें कम पड़ेंगी, जब सूर्य की किरणें कम पड़ेंगी तो जल कम गर्म होगा, कम गर्म होगा तो वाष्पीकरण कम होगा। तो ये समझ लीजिए, पढ़ लीजिएगा आप लोग, बाकी समझा दिए ही हैं। समुद्रवर्ती प्रभाव क्या होता है?
तो देखो, समुद्र क्या होता है, धीरे धीरे गर्म होता है, धीरे धीरे ठंडा होता है, ठीक है। तो कहने का आशय यह है कि ना तो बहुत अधिक गर्म हो पाता है वो और ना तो बहुत अधिक ठंडा हो पाता है। इस वजह से समुद्रवर्ती प्रभाव का वार्षिक तापांतर से उल्टा संबंध होता है। समुद्र में क्या होगा, वार्षिक तापांतर मतलब पूरे वर्ष के तापमान में अंतर जो आता है, दिन और रात के ताप में अंतर। तो सतह में क्या होगा, दिन में अधिक तापमान, मैं पिछले वीडियो में पढ़ा चुका हूँ। सतह में क्या होगा कि सीधे सूर्यताप आ रही है, अगर बादल नहीं है तो क्या होगा, दिन में अधिक तापमान प्राप्त होगा, अधिक गर्म होगा, रात में ताप रेडिएशन वापस हो जाएगी अंतरिक्ष में तो ठंडा अधिक हो जाएगा। तो यहाँ पे तापांतर अधिक होता है, मतलब दिन और रात के ताप में अंतर अधिक है। तो समुद्रवर्ती प्रभाव जहाँ होगा वहाँ वाष्पीकरण होगा, वाष्पीकरण होगा तो क्या होगा, बादल बनेंगे तो कुछ तो रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेंगे, कुछ एल्बिडो के द्वारा परिवर्तित कर देंगे और कुछ को पृथ्वी पर भेजेंगे। तो यहाँ पे बहुत अधिक न गर्मी होगी न ठंडी होगी। तो समुद्रवर्ती प्रभाव का वार्षिक तापांतर से उल्टा संबंध होता है। जहाँ समुद्र होगा उसके किनारे देखिए समुद्रवर्ती प्रभाव क्या है, जहाँ पर जहाँ समुद्र है वहाँ पर गर्मी के समय क्या होगा, ये गर्मी का सीजन आ गया, सूर्य की किरणें आई, वाष्प जल गर्म हुआ, वाष्प बन गया। जब वाष्प बन गया तो ऊपर उड़ गया, तो जल कम गर्म हो रहा है क्योंकि हीट वाष्प के द्वारा निकलती जा रही है। ठंडी के समय क्या होगा कि सूर्य की किरणें कम आएंगी, जब कम आएंगी तो जल गर्म नहीं होगा, ठीक है, ठंड के समय की बात है, जल गर्म नहीं, जल कम गर्म होगा तो वाष्पीकरण कम होगा। जब वाष्पीकरण इसका कम होगा तो क्या होगा, जल की गर्मी बरकरार रहेगी, ठीक है, जल का तापमान वैसे ही बरकरार रहेगा। तो समुद्रवर्ती प्रभाव अधिक होने का मतलब क्या है, वार्षिक तापांतर कम होगा। तो समुद्र तट से दूर जाने पर समुद्रवर्ती प्रभाव के कम होने और स्थलीय प्रभाव के अधिक होने के कारण वार्षिक तापांतर में वृद्धि होती है। ऊंचाई का तापमान से क्या संबंध है, ऊंचाई का टेम्परेचर से क्या संबंध है? देखो ऊंचाई बढ़ेगी तो पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो कम हो जाएगा। जब गुरुत्वाकर्षण बल का प्रभाव कम होगा तो जैसे जैसे हम यहाँ, ये पृथ्वी है, ये अंतरिक्ष है हमारा, ठीक है, जैसे जैसे हम पृथ्वी से दूर, ये है अर्थ, अर्थ से दूर जा रहे हैं तो क्या हो रहा है, ये ज़्यादा एरिया मिल रहा है, ठीक है, तो क्या होगा, प्रभाव होगा वायुमंडल गुरुत्वाकर्षण बल का जब प्रभाव कम होगा तो जो गैसें हैं उनकी सघनता कम हो जाएगी, वो दूर दूर हो जाएंगी। जब सघनता कम हो जाएगी तो सौर ऊर्जा और पार्थिव विकिरण का अवशोषण कम होगा। सौर ऊर्जा जो ऊपर से शॉर्ट वेव रेडिएशन आती है उसका जब गैसें दूर दूर हैं, अभी गैस पार्टिकल दूर दूर हैं, ठीक है, तो अवशोषण कम करेंगी रेडिएशन का। और जो लॉन्ग वेव रेडिएशन जो पृथ्वी की सतह से जाती है वापस, ये भी अवशोषण कम होगा, तो वायु का तापमान ही कम होगा। इसलिए ऊंचे पर्वतीय क्षेत्रों में तापमान कम होता है। ऊंचे पर्वतीय क्षेत्र में क्या होता है, पृथ्वी की सतह से अधिक ऊंचाई पर जाएंगे तो गुरुत्वाकर्षण बल कम होगा। गुरुत्वाकर्षण बल कम होने के कारण गैसें दूर दूर हो जाएंगी, संकुचन होगा नहीं, दूर दूर हो जाएंगी तो अवशोषण कम होगा, तो वहाँ का तापमान कम होगा। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली से पूरब में जाएंगे, ठीक है, ये हमारा भारत का मैप है, ये दिल्ली है यहाँ पे, ठीक है।
यहाँ से पूरब में जाएंगे, इधर क्या है, बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी है इधर, ये समुद्र है इधर, ठीक है, पूरा समुद्र है। जब इधर समुद्र है तो यहाँ से समुद्रवर्ती प्रभाव इधर जाएंगे तो स्थल, ये समुद्र है, समुद्र से पश्चिम की ओर जाएंगे, बंगाल की खाड़ी से अंदर की ओर, भारत के तटीय प्रदेश के अंदर की ओर, तो इधर स्थलीय प्रभाव बढ़ेगा, स्थलीय प्रभाव, ठीक है, इधर समुद्रवर्ती प्रभाव है। तो दिल्ली से जब, दिल्ली की बात, दिल्ली से पूर्व में जाएंगे तो इधर क्या होगा, अब स्थलीय प्रभाव बढ़ता जाएगा, स्थलीय प्रभाव, समुद्रवर्ती प्रभाव बढ़ेगा तो तापांतर कम होता जाएगा समुद्रवर्ती प्रभाव के कारण। दिल्ली से पश्चिम में जाएंगे, इधर कोई समुद्र तो है नहीं राजस्थान के साइड में, तो इधर क्या होगा, स्थलीय प्रभाव अधिक बढ़ेगा। जब स्थल का प्रभाव बढ़ता है तो तापांतर अधिक होता है। इसीलिए जब दिल्ली से राजस्थान की साइड में आप जाएंगे तो दिन और रात के ताप में बहुत अंतर होगा, मतलब कि दिन में जहां बहुत अधिक गर्मी होगी, रात में बढ़िया ठंड होगी। और जैसे ही आप उड़ीसा की ओर जाएंगे दिल्ली से तो तापांतर कम होगा, तो दिन और रात के ताप में राजस्थान की तुलना में बहुत कम अंतर होगा, ना तो दिन में बहुत अधिक गर्मी होगी, ना तो रात में बहुत अधिक ठंड होगी। अब ढाल की अभिमुखता की बात करते हैं, ठीक है। ढाल ये है हमारी इक्वेटर, ठीक है, विषुवत रेखा जिसे बोलते हैं ये। अब यहाँ पे सब जल भरा हुआ है, ठीक है, विषुवत रेखा। हमने कहा कि जो सूर्य का मूवमेंट है वो कहाँ पे हो रहा है, तो कर्क और मकर रेखा, मकर रेखा के, मकर नहीं, मकर रेखा के मध्य हो रहा है। तो यहाँ पे जो ढाल, ये पर्वत है, मान लीजिए ये पर्वत है, ठीक है, ये पर्वत है, पर्वत के दो ढाल हैं, एक ये कर्क रेखा की ओर ढाल है, ये ढाल एक इधर है और एक इधर ढाल है। तो जो ढाल विषुवत रेखा, कर्क नहीं, जो ढाल इक्वेटर की ओर है उधर क्या होगा, यहाँ पे पानी अधिक है, सूर्यताप अधिक प्राप्त होता है इक्वेटर इस साइड वाले एरिया में, तो उधर वाष्पीकरण अधिक होगा। जब वाष्पीकरण अधिक होगा तो बादल अधिक बनेंगे, बादल अधिक बनेंगे तो वर्षा अधिक होगी। तो जो ढाल, अगर ये पर्वत श्रृंखला विषुवत रेखा के समानांतर है तो इससे क्या होगा कि जो ढाल इधर है, विषुवत रेखा की ओर है, इक्वेटर की ओर है, उधर सबसे अधिक वर्षा प्राप्त होगी। वर्षा अधिक प्राप्त होगी तो उधर वनस्पति अधिक होगी, वनस्पति अधिक होगी। अब देखिए पर्वत ढाल विषुवत रेखा की ओर है, अगर ये विषुवत रेखा है, विषुवत रेखा की दोनों ओर ये पर्वत है, तो जो पर्वत ढाल ये विषुवत रेखा की ओर ढाल है, ये वाला जो ढाल है और ये वाला जो ढाल है ये विषुवत रेखा की ओर है, ये विपरीत विषुवत रेखीय ढाल है, ठीक है। तो जो ढाल विषुवत रेखा की ओर है वहाँ वर्षा अधिक होगी। क्यों? वर्षा का जब टॉपिक पढ़ाएंगे तो बताएंगे। इसमें क्या होता है कि गर्मी अधिक है, तापमान अधिक प्राप्त होता है, जल अधिक है, समुद्र समुद्र है तो वाष्पीकरण होगा, वाष्पीकरण होगा तो जलवाष्प जब ऊपर जाएगा ठंडा होगा, ठंडा होगा तो बादल बनाएगा, बादल बनाएगा तो वर्षा होगी, तो इधर वर्षा हो जाएगी और बादल जब इधर जाते जाते सारी उसकी जो जलवाष्प होगी वो खत्म हो जाएगी, तो इधर वर्षा नहीं होगी, वृक्ष छाया प्रदेश कहेंगे इसे।
तो जहाँ वर्षा अधिक है वहाँ वनस्पति अधिक है। तो पर्वतों के जो ढाल विषुवत रेखा की ओर होते हैं उसे विपरीत ढाल की अपेक्षा सौर ऊर्जा की अधिक प्राप्ति होती है। अधिक प्राप्ति होगी तो वनस्पति मतलब वर्षा अधिक होगी तो वनस्पति अधिक होगी। अब पर्वत ढाल विषुवत रेखा के जो विपरीत है वहाँ पे क्या होगा, तो विपरीत है तो तापमान कम होगा, तापमान कम है तो वाष्पीकरण कम है, वाष्पीकरण कम है तो वर्षा कम है, वर्षा कम है तो वनस्पति कम है। समुद्री जलधारा या पवन, समुद्री जलधारा क्या होती है, जो लहर जिसे हम बोलते हैं ना, वही समुद्री जलधारा है। ये देखिए, ये है समुद्री जलधारा, समुद्री जलधारा ये पानी लेके आ रही है। कभी गर्म पानी होगा तो ये इस पूरे एरिया को गर्म कर देगा, ये ठंडा होगा तो इस पूरे एरिया को ठंडा कर देगा। समुद्री जलधारा और पवन के प्रभाव से क्या होता है, विभिन्न अक्षांशों, विभिन्न अक्षांशों के मध्य ऊष्मा का स्थानांतरण होता है। अब अक्षांशों के मध्य कैसे स्थानांतरण होगा ये समझिए। ये हमारा जैसे मान लीजिए ये है इक्वेटर समझिए, ये कर्क रेखा है, ये मकर रेखा है, ठीक है। ये अगर इक्वेटर है, ये कर्क रेखा है, ये Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, ये मकर रेखा है, ठीक है। तो ये ठंडे प्रदेश है, यहाँ पे क्या है, बर्फ जमी रहती है, ठीक है, ये बर्फ जमी रहती है यहाँ पे। ये अंटार्कटिका है, यहाँ भी बर्फ जमी रहती है। तो यहाँ से जो बर्फ पिघलेगी, यहाँ पे जो बर्फ जमी है, ये जो बर्फ पिघलेगी तो यहाँ पे जो पानी आएगा वो ठंडा आएगा, ये ठंडा पानी आएगा। तो ये जो करंट है, ये मतलब करंट इन द सेंस की वो तरंग, ये जो जलधारा है ये ठंडी होगी। तो ये ठंडी जलधारा आ रही है, ये एरिया गर्म है कर्क रेखा के आसपास का, तो ये ठंडी जलधारा जब गर्म एरिया में आएगी तो ये एक अक्षांश हो गया, ये दूसरा अक्षांश है, तो ये एक अक्षांश से दूसरे अक्षांश के मध्य क्या होगा, तापमान का स्थानांतरण होता है। ये ठंडा तापमान, टेम्परेचर कम है इसका, ठंडा है, ठंडी जलधारा दूसरे अक्षांश पे आके उस स्थल को, उस एरिया को ठंडा कर दे रही है। तो यही है, क्या कहते हैं, समुद्री जलधारा और पवन के द्वारा विभिन्न अक्षांशों के मध्य ऊष्मा का स्थानांतरण होता है। इसलिए कुछ अक्षांशीय प्रदेशों में गर्म समुद्री जलधारा या पवन के प्रभाव से तापमान अपेक्षाकृत अधिक हो जाता है, जबकि निम्न अक्षांशीय प्रदेशों में, निम्न अक्षांशीय प्रदेशों में ठंडी जलधारा और पवन के प्रभाव से तापमान कम हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, ये हमारा फिनलैंड, नॉर्वे, स्वीडन वाला पार्ट है। ये यहाँ पे हमेशा बर्फ जमी रहती, बहुत ठंड होत पड़ती है या इस एरिया में। लेकिन ये जो गर्म नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट है, उत्तरी अटलांटिक प्रवाह है, जब हम आपको ये ओशन करंट वाला टॉपिक जब कवर कराएंगे तो पूरा डिटेल में पढ़ाएंगे कि कहाँ से समुद्र, ये जलधारा इधर से इधर ही क्यों चल रही है, पश्चिम की ओर ही क्यों चल रही है, ठीक है, ये इधर से इधर ही क्यों जा रही है। तो ये जो आपका नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट है, इसके कारण इस जलधारा, ये गर्म जलधारा है, ये जाती है हमारी आइसलैंड की तरफ। तो इसलिए स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड का जो एरिया है वो गर्म रहता है। यहाँ के बंदरगाह साल भर, वर्ष भर खुले रहते हैं, क्यों वर्ष भर खुले रहते हैं? क्योंकि ये गर्म जलधारा जाती है, उस एरिया के तापमान को गर्म कर देती है। ठीक है, अब देखिए रिवीजन कर लेते हैं। पृथ्वी की सतह पर तापमान को निर्धारित करने वाले कारक, ये हमारा आज का टॉपिक था। हमने देखा आपतन कोण डिसाइड करता है कि पृथ्वी की सतह पर तापमान कितना होगा। आपतन कोण भी किस पे डिपेंड करता है, हमने देखा था अक्षांशीय स्थिति पे और अपने जो उसका झुकाव है उस पे। पारदर्शिता भी डिसाइड करती है पृथ्वी के सतह पर तापमान को। समुद्री प्रभाव हमने देख ही लिया है, ऊंचाई हमने देख ही लिया है, ढाल की अभिमुखता भी अभी देख चुके हो, समुद्री जलधारा और पवन का प्रभाव। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था, कॉन्सेप्चुअल पार्ट है। ये आज का वीडियो यहीं पे, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये रेड वाला बटन है, इसको ज़रूर प्रेस कर दें और शेयर ज़रूर करें इस वीडियो को, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। और ये नोटिफिकेशन बेल है, इसको प्रेस कर दें, जिससे हमारा जो भी नोट मैसेज मतलब जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन या मैसेज आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।